Hello everyone, welcome to Star IQ. आशा है कि आप बहुत अच्छे होंगे। फिलहाल पूरे देश भर में एक बहुत इंपॉर्टेंट सुर्खी है और वो ये है कि SDM jyoti maurya versus alok maurya। क्या है ये कंट्रोवर्सी जिसने पूरे देश को हिला के रख दिया। हालांकि ये कंट्रोवर्सी कोई आज की नहीं है, पिछले कई दिनों से लगभग हफ्ता भर तो हो ही गया होगा कि इसको स्टार्ट हुए कंट्रोवर्सी को। लेकिन मैं आज आपके आगे एक छोटा सा वीडियो क्लिप लेके आया हूं और वो एथिक्स के नाते लेके आया हूं। क्यों इसको मैं आज बना रहा हूं उसके पीछे की वजह तो आपको लेक्चर के अंत तक पता लग ही जाएगी, लेकिन फिलहाल के लिए बात ये है, ये कहानी क्या है। कहानी बहुत ही सिंपल है, पर पहले मैं ये कह जरूर देना चाहता हूं कि हम जज करने वाले कोई नहीं होते हैं। अभी मैं बिल्कुल ये निष्पक्ष जांच करने वाला नहीं हूं कि ये सही है या गलत है, आलोक सही है ज्योति ठीक है, ये सही या गलत का फैसला तो खैर कोर्ट करेगी, लेकिन जो बात मीडिया में चल रही है उन्हीं तथ्यों के आधार पे मैं आपके आगे यहाँ पे हाजिर हूँ। मुद्दा तो ये था कि एक लड़का लड़की की शादी होती है और इनके बयानों के अनुसार, jyoti maurya के अनुसार ही ऐसा है कि एलकेजी में ही इनकी शादी कर दी गई है और उसके बाद में लड़की का सपना था कि मुझे पेपर पास करना है, मुझे ऊंचा कोई पद लेना है। अक्सर होता ही है ये, कोई बड़ी बात नहीं है। इन्होंने इसकी तैयारी करवाई इनको और अच्छे से तैयारी करवाने के बाद में ये sdm भी लग गई। प्रेजेंट में ये शुगर डिपार्टमेंट है, वहाँ पे ये अध्यक्ष पद पे तैनात है, sdm बनी हुई है। कहानी में ट्विस्ट तब आता, और इनकी बल्कि जुड़वां बच्चियां भी हैं, दो बेटियां हैं इनकी। कहानी में ट्विस्ट तब आता, तब आया इनका, तो इनकी त-, आलोक को एक फ़ोन आता है एक दिन एक महिला का और कहा, भैया मेरा जीवन बचा लीजिएगा, आपकी पत्नी मेरा जीवन बर्बाद कर रही है। ये डर गए कि आ, मेरी पत्नी और आपका जीवन क्यों बर्बाद कर रही है, वजह क्या है। तो इन, उन्होंने कहा कि हमारे पति का, मेरे पति का नाम तो है मनीष दुबे और मनीष दुबे के साथ में आपकी पत्नी jyoti maurya के अवैध संबंध है, तो कृपया मेरा घर बर्बाद होने से बचा लीजिएगा। और ज्योति आपको या मुझे दोनों तरफ जो है ना परेशानी पैदा कर रही है, तो इसको संभालिएगा। इन्होंने डायरेक्ट कहा, डायरेक्ट कहा तो ये नहीं मानी सीधे तौर पे। बहुत सारा फिर मनीष ने क्या, इन्होंने क्या कहते हैं, आलोक ने बड़ा प्रयास किया कि कैसे न कैसे करके कोई सबूत इकट्ठे किए जाए। सबूत इकट्ठे किए, कई सारी व्हाट्सअप चैट है जो वायरल होती दिखाई दी। ये व्हाट्सअप चैट इनकी है, ठीक है ना, जो सोशल मीडिया पे ही है, लव you बाबू, जानू, सोना, मोना जो इनके दिखाई दी। इन्होंने कहा कि ये कहते ये तो हमारे एक फ्रेंड है, फ्रेंड होने के नाते लव you बोला जा सकता है। ठीक है, मैं इस पर अपनी प्रतिक्रिया दूंगा, पर मैं पहले आपको पूरी घटनाक्रम बता रहा हूँ। क्या है कि हाँ, एक दोस्त होने के नाते लव you बोलना कोई बड़ी बात नहीं है और आजकल ये दोस्ती में लव you चलता है, कोई खास बड़ी बात नहीं है। ठीक है, <clears throat> इस बात को भी इन्होंने कहा कि आप छोटे अधिकारी हो, आप सफाई कर्मचारी हो, आपको क्या पता है इसके बारे में। और इनके ऊपर इनकी एक बहुत इंपॉर्टेंट एक वीडियो भी आई इस तरीके की, ये वीडियो में बैठी, मैं वीडियो तो अभी चला नहीं सकता यहाँ पे, ठीक है ना, कुछ ऐसे ही वर्ड्स उसमें यूज़ किए गए हैं जो ज़रूरी नहीं है आपको सुनाना, पर हो सकता है आपने सुन भी लिया हो उस वीडियो को।
तो बहुत अजीब से जाति सूचक शब्द जो है ना इनके लिए प्रयोग कर रही है, गालियां दे रही है। जब ये व्हाट्सअप चैट या इस तरीके की बातें जब इनके आगे रखी गई और इन्होंने कहा कि ये मेरी लाइफ है, मेरा पर्सनल मैटर है, मैं इसे जैसे भी जीऊँ, आप होते कौन हो मुझे टोकने वाले। अक्सर ये लखनऊ जाया करते थे, आते थे। तो आलोक ने पूछा कि आप इतना लखनऊ क्यों आते जाते हैं? कहता है मेरा पर्सनल काम है, आप सफाई कर्मचारी हैं, आपको क्या पता मैं एक पीसीएस अधिकारी हूं तो हमें कितना सारा काम होता है। ठीक है, इसके बाद में क्या हुआ कि एक दिन ये लखनऊ गए थे, आ, गई थी sdm मौर्य और इनके पीछे पीछे ही alok maurya भी चल दिए उनका पीछा करने के लिए। वहाँ जाके एक होटल में रुके हैं, रात भर एक होटल में रुके ये मनीष दुबे के साथ में ज्योति। और वहाँ से जब सुबह ये वापस निकलने लगी, पाँच हज़ार का बिल पे किया jyoti maurya और के साथ में मनीष दुबे ने। तब उन उसी टाइम रंगे हाथे पकड़ा और jyoti maurya को कहा कि अब आप किस लिए आई थी, क्या ये मीटिंग थी? उसी समय क्लियर कट jyoti maurya ने कह दिया कि मुझे तो आपसे तलाक चाहिए, मैं तो आपके साथ रहना ही नहीं चाहती, हाँ मैं मेरी मर्जी से आई हूँ, मुझे कोई डर नहीं है, मुझे रहना है, इन्हीं के साथ में रहना है। तो वो मनीष दुबे की शादी, वो ऑलरेडी उनका एक मैट्रिमोनल केस है, वो चल रहा है ऑलरेडी, वो भी अपनी पत्नी से तलाक ही ले रहे हैं। ऐसा माना जा रहा है कि वो पर्सन बहुत सारे मल्टीपल पार्टनर्स के साथ में या बहुत सारी उनके जो है ना लाइफ में महिला पार्टनर रही है, उनका ऐसा ही काम है और वो अपनी वाइफ को छोड़ रहे हैं, इनके साथ में शादी करना चाहते हैं। होमगार्ड डिपार्टमेंट में वो भी लगे हुए हैं। ठीक है, उस दिन के बाद में यह मामला गरमाया और हालांकि jyoti maurya का कहना है कि ये बात बहुत पहले से चल रही थी हमारी, लेकिन फिर भी आ, ये जो मामला है थोड़ा और तेज़ी से तूल पकड़ गया। तब इन्होंने कहा, जो हमारे आलोक भाई साहब हैं, इन्होंने कहा ऐसा कि हमने आपको पढ़ाया है, हमने लिखाया है आपको, हमारी वजह से ही आप sdm बने हैं। ज्योति जी कहती है इन बात पे कि ऐसा है भाई, हमारी शादी तो एलकेजी से होगी, इसका मतलब तो पालन पोषण भी आपने किया है। एक पति पत्नी कहते हैं एक दूसरे का साथ नहीं देंगे तो कौन देंगे, क्या हो गया तो फिर आपने पढ़ा दिया लिखा दिया, तो इसमें कौन सी बड़ी बात है। अब मेरी लाइफ है, मैं अपने तरीके से जीऊंगी, मुझे नहीं पसंद आ रहा आपके साथ में रहना, ठीक है मैं आपको छोड़ रही हूँ। इन्होंने कहा कि आपने हमसे झूठ बोल के शादी की है और आपने पहले कहा था कि आप किसी अच्छे पद पे लगे हुए हैं, टीचर्स वगैरह ऐसा कुछ, और अभी आप सफाई कर्मचारी निकले। तो एक कार्ड भी छपाया जो वायरल किया, उसका पता लगा तो ये फर्जी कार्ड था एक्चुअली, ठीक है। लेकिन मुद्दा ये निकला कि इन्होंने कहा कि मेरी पर्सनल लाइफ है, मेरी पर्सनल लाइफ को मैं कैसे भी जीऊँ, ठीक है आपने अपना फर्ज निभाया मुझे पढ़ा के, अब मैं अपना फर्ज निभा रही हूँ। तो यहाँ पे मुझे जो आज ये वीडियो बनाने के लिए मजबूर किया किस बात ने, मेरे आगे एक न्यूज़ आई, ये वाली न्यूज़ आई कि आज मेरे पति ने इस घटना से स्तंभ होके मुझे स्तब्ध हो दे होके मुझे प्रयागराज से बीच में ही पीसीएस की तैयारी छुड़वा के घर वापस बुला लिया है। बोले हम नहीं आ, हमें नहीं बनना हीरा ठाकुर, ऐसे रोने वाली स्माइली वगैरह है, ठीक है ना। या तुम भी sdm jyoti maurya की तरह मुझे धोखा दे दोगी। ये ये तो इनकी तो वीडियो भी हो सकता है आपने देखी होगी। आपने देखा होगा प्रयागराज से तकरीबन 136 पत्नियों को उनके पतियों के द्वारा घर बुला लिया गया।
इस बात से मैं बिल्कुल आ, सोचने पे या कहने पे बिल्कुल दिल से कह सकता हूँ कि सभी एक जैसे नहीं होते हैं, पांचों उंगलियां बिल्कुल बराबर नहीं होती है। लेकिन बात यह है कि इस बात को सोचने पे तो कहीं ना कहीं मजबूर किया ही जा सकता है। हर कोई ये कहता है कि बेटियां हैं, लड़कियां हैं, हिफाजत करो, बेटी को बचाओ, बेटी को पढ़ाओ, सब बातें ठीक हैं, सही ठीक है, इनके लिए कानून भी बनना है, इज्जत भी करना बहुत ज़रूरी है। मैंने भी अपने लेक्चर्स में बहुत बार कहा है कि महिलाओं को पीरियड्स के दौरान समझना चाहिए, मूड स्विंग्स बहुत होते हैं। मैंने भी ये बहुत बार कहा है कि महिलाओं की रिस्पेक्ट ज़्यादा होनी चाहिए क्योंकि वो हमसे ज़्यादा ही दर्द सहती है, हमें पैदा करते समय भी कहिएगा और बहुत सारी और घरेलू कामों में। लेकिन कुछ जब ये काम होते हैं कि जब आपने इतना मेहनत किया और मेहनत के बाद में end of the day it's my personal life, who are you, तो वो चीज़ें गलत करती है। ये समाज में एक एथिस पर्सपेक्टिव एक बहुत गलत मैसेज देती है। बात ये नहीं है कि इन्होंने गलत किया, ना जाने, खैर ऐसा नहीं है कि अकेला महिला ही गलत होती है, लड़के भी बहुत गलत होते हैं, ऐसी बात नहीं है, दोनों ही पक्ष गलत होते हैं। लेकिन ये जो समाज में वायरल बात हुई है ना, इसने समाज में एक मैसेज गलत दिया है। इससे लोगों ने कुछ गलत तरीके से इसको सीख लिया, सीखा नहीं बल्कि इसको एग्जीक्यूट भी बहुत जल्दी कर दिया। आप देख पा रहे होंगे ये एग्जीक्यूशन जो हो रहा है, जो लड़कियां पढ़ रही थी, स्पेशली जो आ, महिला, शादीशुदा महिला जो ना वो पढ़ रही थी, उन्होंने ऐसा कहा कि हमारे पत्न, पति जो है ना इस घटना से बहुत ज़्यादा हताश हैं, डर गए हैं और हमें घर बुला लिया, कहते हैं हमें हीरा ठाकुर नहीं बनना है भाई, हम तुम्हें pcs अधिकारी, sdm अधिकारी नहीं बनना देखना चाहते, आप घर पे रहिए, काम करिएगा। पहले तो मुझ मेरे आगे भी ऐसे छोटी छोटी रील्स वगैरह आई थी, तो मैंने सोचा वैसे लोगों ने मजाक करने के लिए बना दी होगी, मुझे विश्वास भी नहीं हो रहा था एक दो दिन से तो। लेकिन जब ये बात बहुत हद तक तथ्य के रूप में सच हुई और इनका मैंने वीडियो वगैरह देखा, तब मुझे बड़ी सोच के हैरानी हुई कि समाज में वाकई एक बहुत गलत मैसेज गया, लोगों ने इसको बहुत गलत तरीके से सोच लिया है, समझ लिया है और इन इनकी एक वजह से इनकी एक वजह से न जाने कितनों की लाइफ पे इफेक्ट पड़ा है। सही कौन है गलत कौन है ये तो हम कह ही नहीं रहे हैं, बात तो फिलहाल जो एग्जीक्यूट हो गया प्लान उस पर हो रही है। इससे एक और मैसेज जा रहा है, बहुत सारे मैंने वीडियो देखे तो उसमें कुछ लोगों ने कहा कि इससे अच्छा तो शादी नहीं करनी चाहिए। हालांकि ये आंकड़ा कोई अब का नहीं, आंकड़ा बहुत पुराना भी, थोड़े दिन पहले अमेरिका और भारत के दुनिया के और तमाम देशों में सर्वे हुआ, जहां अमेरिका में लगभग बावन परसेंटेज लोग ये चाहते हैं कि हम शादी करना ही नहीं चाहते। भारत के अंदर भी लगभग ऐसे बहुत ऐसा आंकड़ा है कि 18 से 35 साल के बीच का एज ग्रुप है, कहता है कि हम शादी नहीं करना चाहते, अकेले ही रहना पसंद करते हैं। उसकी वजह क्या है? उसकी वजह है टॉक्सिक रिलेशंस हैं आपके। एक्चुअली ये है कि पहले के ज़माने में ऐसा होता था कि एक दूसरे को समझने में बहुत ज़्यादा कोताही नहीं बरतते थे, कुछ लोग समझ लेते थे और जैसे तैसे करके ऐसा होता था कि चलो घर की लड़ाई घर में ही रखते हैं और इसको चलने देते हैं। अभी वर्तमान स्थिति में ऐसा है कि ना सहन शक्ति लड़के में है ना सहन शक्ति लड़की में है।
कोई भी सहन करना चाहता नहीं है। अच्छा, ये आजकल का सोच ऐसा हो गया कि नॉर्थ पोल और साउथ पोल जैसी बात है। कोई एक मतलब ऐसा कहो कि आप मेरे जैसे बन जाओ या मैं आपके जैसा बन जाऊं तो ऐसा हो नहीं सकता। हो सकता है आपको मीठा पसंद है और हो सकता है मुझे तीखा पसंद है। और फॉर एग्जाम्पल मैं कह देता हूं कि नहीं आज मीठा नहीं खाते, आज तीखा ही खाते हैं, या तीखा नहीं खाते मीठा ही खाते हैं, इतनी सी बात पे लड़ाई होके बल्कि ये तो डाइवोर्स तक चली जाती है बात। अभी थोड़े दिन पहले रोहतक की एक न्यूज़ पढ़ी होगी तुमने, दो महीने ही हुए थे उनके शादी को, और हुआ ये कि पति आया बाहर से और उसने कहा कि मुझे खाना दे दीजिएगा। पत्नी कहती मैं कपड़े धो रही हूँ, लेट हो गई थी मैं। इतनी सी बात पे दोनों की कहा सुनी हुई और पति ने फांसी लगा ली, मर गया वो। सोचिएगा क्या हाल हो रहा है। मतलब ये रियल न्यूज़ है, अभी थोड़े दिन दस पंद्रह दिन पहले कि मैं HARYANA CURRENT AFFAIRS बना रहा था, उसमें मैंने करंट अफेयर बनाते समय मेरे आगे आई थी। तो मतलब ये समाज में गलत मैसेज आता है, लोग शादी करना चाह इसलिए नहीं रहे हैं। हाँ, टॉक्सिक रिलेशनशिप जो है ना, उसकी वजह हो सकता है गर्ल्स भी हो, हो सकता है बॉयज़ भी हो, क्योंकि एक पर्सनैलिटी बन जाती है जिसको नार्सिस्टिक पर्सनैलिटी डिसऑर्डर कहते हैं। एम्बर हर्ड वाला और जॉनी डिप वाला केस तुमने सुना होगा, जिसमें उनकी पत्नी उनके पति को पीटती थी, हर छोटी छोटी बात पे लड़ाई करती थी और हर छोटी छोटी बात को तूल दे के बहुत बड़ा कर देती थी। अंडरस्टैंडिंग लेवल बिल्कुल नहीं था। इसीलिए लोग कहते हैं कि भी इतनी अंडरस्टैंडिंग ही नहीं है, समझ ही नहीं है, तो फिर शादी करनी ही क्यों है। कहते पहले शादी प्यार का बंधन होता था, अब शादी तो वैसे ही बंधन ही है, इससे अच्छा अकेले ही लाइफ को जी लिया जाए तो ज़्यादा बेटर है। ये समाज में मैसेज जा रहे हैं इन घटनाओं की वजह से। तो ये एथिक्स पर्सपेक्टिव देखा जाए, एथिक्स के जो आपके हाल से देखा जाए, इस पर्सपेक्टिव से बहुत ज़्यादा गलत है। ऐसे मैसेज जाना गलत है, शायद समझना चाहिए। अच्छा, एक्चुअली क्या है, ये SDM के पद पे है, इतने ऊंचे पद, पीसीएस एग्जाम अगर आप क्लियर करके इतने ऊंचे पद पे जाते हैं तो बात ये होती है कि आपकी बड़ी जिम्मेवारी होती है लोगों को कुछ सीख देने की, बताने की। लोग क्या करते हैं, अनुसरण करते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल मैं, मैं टीचर हूँ, मैं क्लास में आके बीड़ी पीने लग जाऊँ, सुट्टा मारने लग जाऊँ, दारू पीने लग जाऊँ, तो आप क्या है कि अनुसरण करेंगे इस चीज़ का। समाज में ऐसे तो अनुसरण होता है। जैसे फॉर एग्जाम्पल कोई गाली देता है या कोई कुछ गलत कहता है तो वो कहाँ से आता है? वो आता है उसके आसपास के एनवायरनमेंट से आता है। किसी के अंदर गुस्सा है, किसी के अंदर प्यार है, किसी के अंदर नफरत है, किसी का नेचर कैसा है, वो सब कुछ उसके एनवायरनमेंट की वजह से आता है। या तो वो उसके घर से निकला है या उसके संगत कुछ ऐसी रही होगी। दोनों में से कोई एक ही कारण हो सकता है, और तो कोई कारण नहीं है। कह भी देते हैं कि बेटा कोई बच्चा गाली दे देता है तो उसको कह देते हैं कि बेटा तेरी गलती नहीं है, ये तेरे संस्कारों की गलती है। इसका मतलब ये है संस्कार या तो उसको घर से उसने सुना होगा इसको, या उसके दोस्त ऐसे रहे होंगे, उसके संगत ऐसी रही होगी जहां से उसने इन वर्ड्स को पिक किया है। तो ये एक अपने आप में कंट्रोवर्सी है, यही देश की बात है। आपकी विचारधारा क्या है, आप क्या सोचते हैं इसके बारे में, अपने अपने विचार रखिएगा। मैंने तो एक घटनाक्रम आपको बताया है कि ये घटनाक्रम है, और जो मुझे घटना गलत लगी इसके अंदर वो ये वाली लगी कि बहुत सारी बच्चों की पढ़ाई छूटी है। सही गलत देखो, सारे गलत नहीं हो सकते, सारे सही नहीं हो सकते, लेकिन समाज के ऊपर एक इम्पैक्ट पड़ता है ना ऐसी घटनाओं का, वो गलत है। समाज गलत डायरेक्शन में जाता है इनसे, यही बात है। हालांकि jyoti maurya के ऊपर एक आरोप भी लगे हैं कि ये अवैध वसूली भी करती है, एक डायरी रख रखी है और उसके ऊपर ये उसके अंदर जो है ना इस तरीके से अवैध वसूली करती है। लगभग एक महीने के छः लाख रुपए, वो बहुत गलत है। देखो ये साधारण साफ सी बात है कि आप पीसीएस अधिकारी हैं, छह लाख रुपए महीने के आप किस तरीके से कमा रहे हैं, आपको तो लोगों को सीख देनी चाहिए अच्छे करने की। और मुझे तो हैरतअंगेजी तब हुई जब इनकी एक डायरी पे एक स्वास्तिक का सिंबल देखा मैंने। इसमें कोई ज़्यादा साफ फोटो तो नहीं आया, लेकिन स्वास्तिक का सिंबल मतलब चोरी भी है पर वो भी भगवान का नाम से स्टार्ट की जा रही है। सो खैर बहुत ज़्यादा घटना है, डराने वाली है अपने आप में देखा जाए तो। समाज में मैसेज गलत जा रहा है इसका, तो थोड़ा आप अपने भी विचार रख सकते हैं और समाज को अपने तरीके से आप लोग जो इसमें इसको ले सकते हैं, समझ सकते हैं, ठीक है ना। आ, सारे लड़के गलत नहीं होते ये कहा जा सकता है, ठीक है ना। अब तक सभी लड़कों को गलत ठहराया जा रहा था, सारी लड़कियां भी गलत नहीं होती है, ऐसी बात नहीं है। कहते हैं कि लड़का अपना दर्द है वो रो के बेसिकली बताता नहीं है। लड़का जनरली आमतौर पर रोता नहीं है, रो रहा है समझिएगा उसके दर्द का लेवल एक्सट्रीम लेवल है। और लड़कियां जो है जल्दी रो के बता देती है। जैसे अब यहाँ लड़का रो रहा था, आलोक की ये एक फ़ोटो एक वीडियो तुमने देखी होगी वायरल होते हुए, ठीक है ना। ये रो रो के जो है ना कह रहा था कि मेरे साथ में गलत हुआ, मैंने बहुत मेहनत की। हालांकि जब ज्योति लगी थी तब इन्होंने बहुत तारीफ की थी इनकी। ऐसा भी वीडियो मैंने देखा कि वाह बहुत बढ़िया, मेरे पति ने मेरा पूरा साथ दिया, मैं कुछ भी नहीं थी, मुझे बहुत सहयोग दिया, लोन लेके मुझे पढ़ाया। और अंत तो ये मिला कि it's my personal life, who are you. बताइए आप अपनी राय क्या है। शुक्रिया।